Singing reality show Indian Idol की जज और फेमस सिंगर neha kakkar इन दिनों बहुत सुर्खियां बटोर रही हैं। जब से neha kakkar और indian idol के होस्ट aditya narayan की शादी होने की अफवाहें हैं, तब से ये दोनों ज़्यादा फेमस हो गए हैं। नेहा और आदित्य की शादी की अफवाहें पहली बार indian idol के सेट से उड़ी थी, जब आदित्य के माता-पिता udit narayan और दीपा नारायण सेट पर पहुंचे थे। दोनों ने नेहा और आदित्य की शादी के लिए हाँ भी कर दी थी। udit narayan से हाल ही में नेहा और आदित्य की शादी को लेकर पूछा गया था, जिस पर उन्होंने कहा था कि वो एक प्यारी जोड़ी बना रहे हैं। नेहा उस शो में जज हैं और आदित्य शो को होस्ट करते हैं। नेहा की तारीफ करते हुए udit narayan ने कहा था कि वो बहुत ही खूबसूरत गाना गाती हैं। मुझे नेहा बहुत पसंद है और बाकी लोग भी उन्हें पसंद करते हैं। इंडस्ट्री में उन्होंने अपनी मेहनत से ये मुकाम हासिल किया है। मैं उनके गाने सुनता रहता हूँ। जब udit narayan से शो के बारे में पूछा गया तब उन्होंने कहा कि ये शो का कंसेप्ट है, वे दोनों की जोड़ी बना रही हैं, लेकिन इसके आगे मुझे कुछ नहीं पता है। लेकिन अगर रियल लाइफ में ऐसा होता है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा एक फीमेल सिंगर को अपने घर का हिस्सा बनते देख। उदित की बातों से यही लग रहा है कि अगर नेहा सच में उनके घर की बहू बन जाती है तो उन्हें कोई ऐतराज़ नहीं होगा। हालांकि नेहा और आदित्य की शादी की यह अफवाह महज शो का एक कंसेप्ट था। नेहा को उनकी हालिया हिट फिल्मी ट्रैक जैसे दिलबर, साकी साकी, ओढ़नी, द हुकअप सॉन्ग और लैम्बोर्गिनी और अन्य के लिए जाना जाता है। वहीं दूसरी ओर aditya narayan ने Saregamapa challenge, rising star 3 और मनोरंजन की रात सहित indian idol जैसे शो की मेजबानी की हुई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.